हेलो दोस्तों, आज बनाएँगे कुछ अलग से सब्ज़ी। सब्ज़ी कह लो या फिर चटनी कह लेना, ये प्याज भून गई अच्छे से। तेल गर्म हो गया था कढ़ाई में, उसमें जीरा, अजवाइन डाल के और प्याज डाल दी थी और ये अच्छे से भून गई है। अब इसमें बिल्कुल टमाटर बारीक कटा हुआ है, वो इसको हम मिक्स कर देंगे। ये देखिए, पेस्ट भी नहीं बनाना, लेकिन बारीक काट लेना है। उसके बाद ये उबले हुए चने थे, इनको थोड़ा सा मैं इस जार में डाल के थोड़ा ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए जी, पहले तो हम सिलबट्टे में पीस के इसकी चटनी बनाते थे, लेकिन आज कल तो सिलबट्टे तो कम नज़र आते हैं तो हमें इसी प्रकार इसको ग्राइंड कर लूँगी और अच्छे से दो तीन बार इसको चला दूँगी और ये ग्राइंड हो जाएँगे अच्छे से। ये देखिए देखिए जी, इस प्रकार आपने ये पीस लेना है मोटा मोटा और इसके बाद क्या करेंगे, इसको मैं आपको पास से दिखा देती हूँ चम्मच में डाल के कि ये कितना, किस प्रकार आप लोगों ने दरदरा सा ये कूट लेना है, पीस लेना है या कुछ भी कर लेना है, सिलबट्टे पे कुछ भी कर लेना। अभी टमाटर वाला पेस्ट और प्याज वाला भुन चुका है, इसमें डाल दिया धनिया, हल्दी, उसके बाद डाल दिया इसमें लाल मिर्ची पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, और इसको थोड़ा सा भून लेंगे। भूनेंगे मंदी गैस पे इसे, देखिए। और इसके बाद ये भुन चुका, देखिए तेल बिल्कुल अलग हो चुका है। इसके बाद इसमें हम डाल दूँगी ये चने जो मैंने अच्छे से पीस लिए थे, इसको करूँगी मिक्स। और ये सूखी चटनी बोलते हैं हमारे यहाँ, आप सब्ज़ी कह सकते हो, आपकी मर्ज़ी है, लेकिन ये चटनी है। चटनी को मैं मैं थोड़ा सा देर और भूनूँगी। ये देखिए अभी थोड़ा इसमें पानी है, इसको थोड़ा सा और भून लेंगे। और ये जब अच्छे से भुन जाएगी तो मैं आप लोगों को बिल्कुल पास से दिखाऊँगी। और ये खाने में तो स्वादिष्ट लगती है। ये देखिए भुनना शुरू हो गई है, अब ये भुन चुकी है। अब इसको डाल दूँगी कटोरी में। और ये बहुत टेस्टी स्वादिष्ट सी चटनी बन के तैयार हो गई है। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर किया करिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे आगे बढ़ने का मौका दें। अपना ध्यान।